नमस्कार दोस्तों, welcome back to Curious Harry for the daily dose of Indian football. And सबसे पहले बात करते हैं यहाँ पे कल हुई AIFF की जो एग्जीक्यूटिव कमेटी की मीटिंग है, वहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डिसीजन लिया गया है रिगार्डिंग Indian Football. एंड जो सबसे पहला डिसीजन है वो यहाँ पे संतोष ट्रॉफी के रिगार्डिंग लिया गया है। इस साल के संतोष ट्रॉफी के जो फाइनल राउंड है वो हम सबको पता है कि अरुणाचल प्रदेश में होने वाले हैं। एंड इस साल की संतोष ट्रॉफी को अब यहाँ पे रीनेम या फिर रिब्रांड करके fifa santosh trophy के नाम से जाना जाएगा। जी, जी हाँ guys, this is the big news कि भाई यहाँ पे फीफा जैसी बॉडी यहाँ पे कोई कंट्री की नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप के साथ एफिलिएट कर रही है। तो this is the big move from the AIFF की जो यहाँ पे उन्होंने ऑन बोर्ड फीफा को लाया है। ना कि सिर्फ यहाँ पे उनका नाम ही जुड़ा है, उसके अलावा यहाँ पे जो फीफा के ऑफिशियल्स है वो यहाँ पे जो फाइनल राउंड अरुणाचल में हो रहे हैं उसमें ऑफिशिएटिंग करने में भी हेल्प करेंगे। तो और भी ज़्यादा आपको प्रोफेशनल वे में नेशनल फुटबॉल चैंपियनशिप के जो फाइनल राउंड है वो होते हुए देखेंगे। उसके अलावा यहाँ पे जो फीफा के प्रेसिडेंट है जीजी इन्फेंटिनो, वो भी यहाँ पे जो फाइनल है संतोष ट्रॉफी का जो कि मार्च में खेला जाने वाला है उसको भी वो अटेंड करेंगे। तो this is the big occasion for the Indian football and Santosh trophy को इस, इस तरह से ग्रैंड मैनर में करने की यहाँ पे AIFF की ओर से कोशिश है। तो दैट्स अ गुड न्यूज़ मेरे हिसाब से। दूसरा जो डिसीजन यहाँ पे मीटिंग में लिया गया है वो लिया गया है रिगार्डिंग साजी प्रभाकरन सेकिंग। जय तो अब यहाँ पे ऑफिशियली एग्जीक्यूटिव कमेटी ने भी इसको अप्रूव कर दिया है। एंड एक भी मेंबर जो 24 मेंबर थे एक्सको के, उसमें से किसी ने भी यहाँ पे ये वो वॉइस रेस नहीं किया कि भाई उनका सेकिंग क्यों हो रहा है। तो that shows कि यहाँ पे साजी ने कहीं ना कहीं जो उनके साथ वर्किंग करने वाले मेंबर थे या फिर लोग थे उनका ट्रस्ट यहाँ पे खो दिया था। अदरवाइज यहाँ पे कोई ना कोई तो आपके लिए खड़ा जरूर होता। एंड ऑफिशियली अब यहाँ पे जो एम सत्यनारायण साहब है उनको यहाँ पे as a acting general secretary के रोल पे अपॉइंटमेंट कर दिया गया है। तीसरा डिसीजन यहाँ पे I-League के रिगार्डिंग लिया गया है। जी गाइस, तो यहाँ पे हमारे जो प्रेसिडेंट साहब है कल्याण चौबे, उन्होंने प्रपोज किया है कि I-League के कुछ मैचेस यहाँ पे बिहार, झारखंड या एंड यूपी इस तरह के स्टेट में भी होने चाहिए, ताकि और भी ज़्यादा फुटबॉल के बारे में कि जहाँ पे इतना ज़्यादा फुटबॉल नहीं खेला जाता वहाँ पे अवेयरनेस बढ़े एंड और भी ज़्यादा लोग फुटबॉल के साथ जुड़े। एक इसका काउंटर पॉइंट ये भी हो सकता है कि यहाँ पे जो आपके क्लब के मैचेस है वो ऑलवेज उनके होम पे होने चाहिए, ताकि वो एक जो क्लब कल्चर और वो सारी चीज़ें हैं वो यहाँ पे ग्रो करें। लेकिन this decision as a experiment मेरे हिसाब से लिया गया है कि यहाँ पे I-League के मैचेस जो second part of the season है उसमें से कुछ मैचेस इस तरह के स्टेट में करने से यहाँ पे एटलीस्ट लोगों को पता चलेगा फुटबॉल के बारे में और कुछ लोग यहाँ पे देखने के आएंगे और उसके साथ वो फिर फुटबॉल के साथ जुड़ सकते हैं। तो this is the I think purpose behind this decision. और उसके अलावा जो फोर्थ डिसीजन है वो लिया गया है यहाँ पे regarding the AIFF and FIFA की जो एकेडमी खोलने की बात है और जो आर्सेन वेंगर की काफ़ी क्रुशियल विजिट इंडिया की होने वाली है। तो वहाँ पे कल्याण चौबे ने यह बताया कि पहले डिसाइड हुआ था कि हम एक सेंट्रलाइज एकेडमी खोलेंगे, लेकिन हमें ये लगा कि भाई इंडिया इतना वास्ट कंट्री है तो एक सेंट्रलाइज एकेडमी से काम नहीं बनेगा, क्योंकि एक सेंट्रलाइज एकेडमी से आपको हर साल 25 से 30 प्लेयर ही मिलेंगे। तो उसके बदले अब यहाँ पे पांच एकेडमी खिली, क्या बोलते हैं कि खोली जाएगी with the help of FIFA. जी हाँ गाइस, एंड चारों जोन में एंड एक सेंट्रलाइज, तो इस मिला के पांच एकेडमी खेली खोली जाएगी। तो दैट्स अ बिग न्यूज़ मेरे हिसाब से and positive news I would say, क्योंकि आपको इस तरह की एकेडमीज की जहाँ पे प्रॉपर तरीके से स्काउटिंग एंड फीफा यहाँ पे ये सारी चीज़ें हेल्प करेगा कोचिस में और स्काउटिंग में, तो आपको बेटर यहाँ पे क्या बोलते हैं कि जो लोग भी है वो जो एकेडमीज चलाने के लिए वो भी मिलेंगे, तो दैट्स अ पॉजिटिव न्यूज़। तो इस तरह के कुछ की डिसीजन यहाँ पे जो AIFF की एक्सको की मीटिंग हुई है उसमें लिए गए हैं। एंड लेट होप सो कि सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इसमें कि भाई इसका इंप्लीमेंटेशन ग्राउंड लेवल पे कितना होता है। जैसे ये आ, क्या बोलते हैं कि एकेडमीज की बात है, या फिर I-League को यहाँ पे डिफरेंट स्टेट में लेके जाने वाली बात है, या फिर आपका संतोष ट्रॉफी को जिस तरह से आप क्या बोलते हैं कि ग्रैंड मैनर में करने की कोशिश कर रहे हो, तो इसको इंप्लीमेंट किस, किस तरह से कर पाते हो, that is the big challenge for the AIFF। And let hope so कि इसमें सक्सेसफुल हो पाए ताकि और भी ज़्यादा Indian Football में हम थोड़ा सा पॉजिटिव यहाँ पे न्यूज़ देख पाए। उसके बाद बात करते हैं मैं यहाँ पे सेकंड न्यूज़ की, वो है यहाँ पे भाई Igor Stimac साहब ने कल यहाँ पे regarding India final squad for the FIFA World Cup qualifiers उसके रिगार्डिंग यहाँ पे कुछ क्लियरिटी दी है एक इंटरव्यू में। तो सबसे पहले तो उन्होंने अपुया के बारे में कंफर्म कर दिया है कि he will be in the यहाँ पे final squad, तो that's a good decision. And I think option भी आपके पास ऐसा कुछ है नहीं, क्योंकि अगर आप देखें जिक्सन सिंह का रिप्लेसमेंट के तौर पर अभी कौन बेस्ट बेस्ट ऑप्शन अवेलेबल है तो वो अपुया ही। एंड एक जो रिफ्ट की बात आ रही थी आई थिंक वो भी कहीं ना कहीं सॉर्ट आउट होती हुई दिख रही है, जिस तरह से उन्होंने बोला कि Apuia has earned his place with performance in the ISL and in the Champions League, so that's a good part, क्योंकि एक uh, इतना टैलेंटेड प्लेयर जो कि आई थिंक करंटली हमारे लिए बेस्ट मिडफील्डर है, वो अगर इंडियन टीम के लिए नहीं खेलता तो वो हमारे लिए अनफॉर्चुनेट बात होती है eventually, so that's a good news. उसके अलावा यहाँ पे उन्होंने थोड़ा सा कंसर्न जताया है कि कुछ प्लेयरों का जो सिलेक्शन हुआ है उसका फॉर्म जो जुलाई मंथ में था उससे काफ़ी ज़्यादा डिटोरिएट हुआ है, तो that's also one of the concerning thing. And उसके अलावा यहाँ पे कुवैत को उन्होंने बड़ा चैलेंज बताया कि कुवैत को जैसे उन्होंने बोला कि मैंने साफ के टाइम पे भी बताया था कि कुवैत के आप रैंकिंग पे मत जाइए, कुवैत यहाँ पे 80 90 फीफा रैंकिंग वाली टीम है एंड उन्होंने उसका परफॉर्मेंस के थ्रू प्रूव भी किया है, so it's going to be big challenge for us. And उसके अलावा यहाँ पे उन्होंने थोड़ा सा डिफेंसिव लाइन में कंसर्न जताया कि हमारी जो डिफेंसिव लाइन है वो पिछले कुछ टूर्नामेंट से यहाँ पे जो पहले तीन चार साल पहले जो एरर कर, करती थी वही सेम एरर वो यहाँ पे रिपीट करने लगे हैं। तो उन्होंने बोला कि I want my defensive line to be more compact against Qatar and Kuwait, तभी जाके हम यहाँ पे कुछ यहाँ पे क्या बोलते कि परफॉर्मेंस या फिर एक रिजल्ट निकाल पाएंगे। उसके अलावा यहाँ पे फाइनल स्कोर के बारे में बात करें तो यहाँ पे दो तीन ट्रेनिंग सेशन दुबई में होंगे टीम के, उसके बाद यहाँ पे जो फाइनल डिसीजन है वो लिया जाएगा, क्योंकि कुछ प्लेयरों को अगर निगल मिगल होगी तो यहाँ पे वो एक्सक्लूड हो जाएगी टीम में से। उसके अलावा यहाँ पे कुछ प्लेयरों की रिदम में अगर कोच को लगेगा कि नहीं भाई ही इज़ नॉट यहाँ पे क्या बोलते हैं कि फुल्ली फिट या फिर उस तरह से, देन उसको भी यहाँ पे शायद एक्सक्लूड कर दिया जाए। तो आई थिंक दो तीन दिन के बाद हमें फाइनल यहाँ पे स्कोर का मिल जाएगा कि वे कौन कौन से प्लेयर यहाँ पे कुवैत के सामने एंड कतार के सामने खेलने वाले हैं। So this is regarding that. उसके बाद बात करते हैं गाइज यहाँ पे आज से इन, आ, क्या बोलते हैं फीफा अंडर 17 वर्ल्ड कप का आगाज होने जा रहा है इंडोनेशिया में। जी guys 24 teams are participating in this tournament and FIFA plus की जो एप्लीकेशन है उसके ऊपर आप इसको देख सकते हैं। Do watch this tournament guys, क्योंकि under 17 world world cup always यहाँ पे एक्साइटिंग रहता है। इंडिया में भी हम सबको पता है कि जब 2017 में हुआ तो एक अलग ही लेवल का क्रेज था, क्योंकि यहाँ से आपको फुटबॉल के जो नेक्स्ट जनरेशन के स्टार है डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज से, और वो आपको देखने को मिलेगा। एंड आपको एक आइडिया भी मिलेगा कि कहीं where is Indian football stand और यहाँ पे हमारे प्लेयर कहाँ पे स्टैंड करते हैं और आप वर्ल्ड लेवल के प्लेयर है वो वहाँ पे अंडर सेवनटीन के वो किस लेवल पे खेल रहे हैं। सो एक आइडिया भी मिलेगा। एंड एक्साइटिंग टूर्नामेंट होता है अंडर सेवनटीन जो वर्ल्ड कप है। सो I think मैं तो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हूँ इस बार नए यंगस्टर टैलेंट को देखने के लिए। अनफॉर्चुनेटली इंडिया नहीं खेल रहा इस बार, हमारे पास मौका था लेकिन हमने एशियन कप में वो गवा दिया। सो लेट होप सो कि जो नेक्स्ट फीफा वर्ल्ड कप हो उस पर हमारी टीम भी ज़रूर खेलती हुई दिखेंगी। आ, उसके बाद बात करते हैं भाई यहाँ पे Bhaichung Bhutia ने यहाँ पे ये जो सारा AIFF का मैच चल रहा है उसके रिगार्डिंग यहाँ पे स्टेटमेंट दिया है और उन्होंने डिमांड की है कि यहाँ पे फ्रेश इलेक्शन होने चाहिए, क्योंकि इन लोगों ने सिर्फ ये जो शाहजी को हरा के हटा के यहाँ पे किया है वो उन्होंने एज ए स्केपगोट के तरीके से किया है। यहाँ पे उनकी एक की गलती नहीं है, उन्होंने बेसिकली जो ब्लेम है वो सारे लोग हैं, जो प्रेसिडेंट है, जो वाइस प्रेसिडेंट है, ट्रेजरर है, उन सब के भी ऊपर डाला है कि उन सबने भी यहाँ पे AIFF का मैच बना के रखा है एंड फ्रेश इलेक्शन की उन्होंने डिमांड की है। सो ये हमारे जो फॉर्मर कैप्टन है इंडिया के, उनकी ओर से डिमांड आई है। सो let's see किस तरह से आगे बातें बढ़ती है। बट फ्रेश इलेक्शन के लिए आपका जो सुप्रीम कोर्ट में अभी भी क्या बोलते हैं कि जो नया कॉन्स्टिट्यूशन है वो अप्रूव नहीं हुआ है, उसकी फाइनल हियरिंग बाकी है। सो उसके बाद पता चलेगा कि एग्जैक्टली भाई क्या क्राइटेरिया होता है यहाँ पे इलेक्शन के और किस तरह से नया कॉन्स्टिट्यूशन में उसके क्या बोलते हैं कि जो सारी चीज़ें रखी गई है, रूल्स एंड रेगुलेशन वो किस तरह से होते हैं उसके ऊपर डिपेंड रहेगा। आ, उसके बाद बात करते हैं भाई कल हुए i-League के कुछ मैचेस के बारे में। तो भाई पहला जो शिलोंग वर्सेस नेरोका का मैच था भाई वन वन से ड्रॉ रहा। अनफॉर्चुनेटली वो ब्रॉडकास्ट नहीं हुआ, that's the biggest loss because आप देखिए shillong lajong के जो होम पे मैचेस होते हैं ऑलवेज एक्साइटिंग मैचेस होते हैं, क्योंकि एक तो प्रॉपर फुटबॉल ग्राउंड है, लोग काफ़ी ज़्यादा आते हैं, साढ़े पाँच हज़ार लोग थर्सडे आफ्टरनून को भाई इतने लोग आए, that shows कि भाई वहाँ पे किस तरह का फुटबॉल का क्रेज है। एंड इस तरह के मैचेस अगर आप ब्रॉडकास्ट नहीं कर, कर रहे हो तो अनफॉर्चुनेटली वो Indian football के लिए लॉस है, क्योंकि एक आपकी बेटर प्रोडक्ट है उसको आप मार्केटाइज यहाँ पे नहीं कर रहे हो। तो this is I let down from the AIFF to be honest. And उसके अलावा यहाँ पे दूसरा मैच था गोकुलम केरला वर्सेस राजस्थान यूनाइटेड। तो भाई गोकुलम ने भाई फाइव नील से भाई राजस्थान यूनाइटेड को हरा दिया है एंड टेबल टॉप पे आ चुके हैं। सो गोकुलम केरला हम सबको पता है कि इस सीजन की one of the tough team है। उसके अलावा यहाँ पे गोकुलम केरला की जो वुमेन्स टीम है उन्होंने भी यहाँ पे जो अपना AFC women's club championship का दूसरा मैच है यहाँ पे जो ताइवान का क्लब था उसके सामने वन वन से ड्रॉ किया है। तो that's a good good to see कि भाई यहाँ पे यहाँ पे उरुवा रेड के सामने एट नील हारने के बाद कमबैक किया है, तो एक अच्छा कमबैक किया है। So that's also one of the positive news I would say. उसके अलावा यहाँ पे एक चीज़ मैं बात करना चाहूँगा regarding the ticketing of the world cup qualifiers match against Qatar. I think sadly AIFF ने अभी तक कोई भी यहाँ पे अनाउंसमेंट नहीं किया है, जो कि हो जाना चाहिए क्योंकि दस दिन ही बचे हैं। एंड आप देखिए कि फेस्टिवल का सीजन है, दिवाली का सीजन है, तो ट्रैवलिंग करने में भी फैंस को कहीं ना कहीं दिक्कत आएगी, सारा शेड्यूलिंग करने में भी दिक्कत आएगी, टिकट्स नहीं मिलेगी आपको ट्रैवल करने के लिए, चाहे कोई से भी मोड से आप कर रहे हो, प्लेन से कर रहे हो, ट्रेन से कर रहे हो या फिर बसेस से कर रहे हो। सो यहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें प्री प्लान करनी चाहिए। थोड़ा सा मार्केटिंग भी अगर इसको करते तो I think और भी ज़्यादा क्राउड आपको देखने को मिलता इन दी भुवनेश्वर। अनफॉर्चुनेटली आपने अभी तक दस दिन का ही, मतलब दस दिन से भी कम टाइम बच चुका है, अभी तक कुछ उसके रिगार्डिंग अपडेट नहीं आ रही। तो लेट होप सो कि उसके रिगार्डिंग भी जल्दी से जल्दी हमें AIFF की ओर से जो टिकट सेलिंग है of that, uh, home match against Qatar वो जल्दी से जल्दी देखने को मिल जाए। So that's it from my side guys regarding today's Indian football news. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया हो। Keep supporting Indian football, don't forget to like subscribe. जय हिंद, जय भारत।